योबंद में आवायद सम्मन्दों का विरूत करने पर पती ने महिला को इट मार कर खायल कर दिया और मौके से फरार हो गया जिसके बाद स्थानियों लोगों ने महिला को इलाश के लिए STHC में भरती कराया वही उपचार के बाद कोत्वाली पहुची और पती के खिलाफ F.I.R. दर्ज कराई है जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर जात शुरू कर दी है आपको बता दे कि पती के किसी और के साथ रिष्टे होने के शक पर महिला दूसरी महिला के घर के बाहर पहुच गई जहां महिला ने पती को रंगे हाथों पकड़ लिया जिसके बाद महिला के हंगामा करने पर पती के साथ कहा सुनी भी हुई